Predicted का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Predicted का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जो प्रेडिक्ट किया गया हो उसे एडजेक्टिव के रूप में हम Predicted कह सकते हैं। इसके अलावा Predicted जो है वो प्रेडिक्ट का past tense और past participle होता है, यानी कि प्रेडिक्ट की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Predicted. और प्रेडिक्ट का अर्थ होता है भविष्य संबंधी बात कहना, यानी कि भविष्य की कोई बात कहना या कोई भविष्यवाणी करना, पूर्वानुमान करना, भविष्य बतलाना, पहले से बतलाना, पूर्व सूचना देना। पूर्व सूचना देना मतलब किसी चीज़ की पहले से ही सूचना दे देना या जानकारी दे देना, या पूर्व सूचना देना यानी कि किसी चीज़ की पहले से ही जानकारी दे देना, पहले से ही उस चीज़ के बारे में सूचित कर देना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने लड़के के लिए महान चीज़ों की भविष्यवाणी की, तो आप कहेंगे they predicted great things for the boy. They predicted great things for the boy. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने उनके मुसीबत में पड़ने की भविष्यवाणी की थी, तो आप कहेंगे I predicted their getting into trouble. I predicted their getting into trouble. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने एक गंभीर आर्थिक मंदी की भविष्यवाणी की, तो आप कहेंगे they predicted a severe economic downturn. They predicted a severe economic downturn.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।